आप सुन रहे हैं samachar agency of india का audio bulletin.
नमस्कार, आप सुन रहे हैं samachar agency of india में सोमवार 15 जून 2020 का प्रदेश स्तरीय audio bulletin. अब आप reena singh से समाचार सुनिए। देश में कोरोना के संक्रमित मरीजों की तादाद का आंकड़ा तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ बयासी पहुंच गया है। देश में कुल एक्टिव मरीजों की तादाद से ज़्यादा ठीक होने वालों की तादाद हो गई है, जो कि राहत की बात है। देश में अब तक सक्रिय मरीजों की तादाद एक लाख तिरपन हज़ार आठ सौ पच्चीस एवं रिकवर्ड मरीजों की तादाद एक लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ तिरानवे है। जिनका निधन हुआ है उनकी संख्या नौ हज़ार पाँच सौ चौबीस है। मध्य प्रदेश में कुल संक्रमित मरीजों की तादाद का आंकड़ा दस हज़ार आठ सौ दो पहुंच गया है, जिसमें एक्टिव मरीजों की तादाद दो हज़ार छः सौ छियासठ, रिकवर्ड मरीजों की तादाद सात हज़ार छः सौ सतहत्तर, जिनका निधन हुआ है उनकी तादाद चार सौ उनसठ है। जिन जिलों में कोरोना के संक्रमित मरीजों की तादाद 200 से ज़्यादा है, उनमें इंदौर में चार हज़ार तिरसठ, एक्टिव मरीजों की तादाद एक हज़ार अट्ठासी, भोपाल में दो हज़ार एक सौ पंचानवे, एक्टिव मरीजों की तादाद छः सौ तेरह, उज्जैन में सात सौ बानवे, एक्टिव मरीजों की तादाद छियानवे, बुरहानपुर में तीन सौ चौरासी, एक्टिव मरीजों की तादाद अड़सठ, नीमच में तीन सौ अस्सी एवं एक्टिव मरीजों की तादाद सतहत्तर, जबलपुर में तीन सौ नौ, कुल मरीजों में से एक्टिव मरीजों की तादाद अंठावन, खंडवा में दो सौ उन्यासी, एक्टिव मरीजों की तादाद तेईस, ग्वालियर में संक्रमित मरीजों की तादाद दो सौ संतावन एवं एक्टिव मरीजों की तादाद पचासी, सागर में दो सौ बावन एवं एक्टिव मरीजों की तादाद छप्पन एवं खरगोन में दो सौ बीस कुल एवं एक्टिव मरीजों की तादाद चालीस है। प्रदेश में Seoni, अलीराजपुर, सीहोर, सीधी, सतना एवं होशंगाबाद में कोरोना मरीजों की तादाद शून्य है। राज्य शासन द्वारा उच्च शिक्षा एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम की परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। उच्च शिक्षा विभाग की परीक्षाएं 29 जून से 31 जुलाई और तकनीकी शिक्षा विभाग की परीक्षाएं 16 जून से 31 जुलाई तक निर्धारित थी। राज्य शासन द्वारा आगामी परीक्षा तिथियां पृथक से घोषित की जाएंगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि कोरोना नियंत्रण में मोहल्ला और कॉलोनी स्तर पर ऑक्सीमीटर के प्रदाय पर विचार किया जा रहा है। इससे सर्वे कार्य में आसानी होगी। कोई रोग लक्षण मिलने पर व्यक्ति को उपचार के लिए तत्काल स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाने में मदद मिलेगी। प्रशासन के साथ आम जनता को कोरोना नियंत्रण में भागीदार बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में कोरोना नियंत्रित हो रहा है, लेकिन किसी भी स्तर पर असावधानी नहीं होना चाहिए। हम सभी के सम्मिलित प्रयासों से कोरोना परास्त होगा।
मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि जनता के सहयोग से कोरोना वायरस की समस्या को पूरी तरह समाप्त करने में मदद मिले, मिलेगी। सोशल डिस्टेंसिंग के महत्व से आम जनता को अवगत कराने के लिए जनता में से ही सजग प्रतिनिधियों का चयन कर उन्हें दायित्व दिया जाएगा। हमारा प्रदेश, पूरा देश और पूरा विश्व भी कोरोना से मुक्त हो, हम सभी सामान्य जीवन जी सकें, इसके लिए सामूहिक प्रयत्न आवश्यक है। प्रदेशवासियों से मेरा कहना है कि ईश्वर भी उन्हीं की सहायता करते हैं जो स्वयं अपनी सहायता करते हैं। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि कोरोना को समाप्त करना सावधानी रूपी तपस्या के बिना संभव नहीं है। अनुशासन बनाकर रखने की तपस्या करते रहें तो कोरोना की समस्या से मुक्ति पा लेंगे। इस वायरस पर अंकुश लगाने के प्रयास सफल भी हो रहे हैं। लापरवाही से मामला बिगड़ सकता है, यह मानकर सावधानियां बरतने में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। दो गज की दूरी बनाए रखें, फेस मास्क, गमछा, अंगोछा उपयोग में लाते रहें। संक्रमण से बचने का ईमानदारी से प्रयास हो। बार बार हाथ धोने की प्रैक्टिस चलती रहे। सार्वजनिक स्थानों पर ना थूकें। उत्सव आदि कम मनाएं, इनमें संख्या भी कम हो और सोशल डिस्टेंसिंग भी बनी रहे। भीड़ को रोकना सिर्फ प्रशासन का काम नहीं है, ये जनता की भी ड्यूटी है। व्यवस्था बनाने के लिए आत्मानुशासन का पालन करना होगा। मध्य प्रदेश में मानसून प्रवेश कर गया है। बैतूल में पहली बारिश से बीते 24 घंटे में 15 मिलीमीटर पानी बरस गया। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक मध्य प्रदेश में मानसून सेट हो गया है। यह अब साउथ ईस्ट के बैतूल और Seoni को छूते हुए छत्तीसगढ़ और बिहार से आगे बढ़ रहा है। आपको बता दें कि मौसम विभाग का पूर्वानुमान था कि मानसून 15 या 16 जून को मध्य प्रदेश में दाखिल होगा, जो कि हो चुका है। मानसून की दस्तक के साथ ही आज कई जिलों में भारी बारिश के भी आसार हैं। मानसून में नमी आने से प्रदेश भर में बारिश शुरू हो गई है। अगले 24 घंटे में शहडोल, जबलपुर, होशंगाबाद, इंदौर और उज्जैन संभागों के जिलों के अधिकांश स्थानों पर गरज और चमक के साथ बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा रीवा, सागर और भोपाल में भी बारिश की संभावना है, जबकि ग्वालियर और चंबल संभागों में कहीं-कहीं पानी गिर सकता है। मानसून अपने प्रवेश के साथ मध्य प्रदेश के कुछ जिलों पर मेहरबान हुआ। खजुराहो में 17.6 मिलीमीटर, नौगांव 1 मिलीमीटर, ग्वालियर 1.2 मिलीमीटर, सतना 9 मिलीमीटर, रीवा 26 मिलीमीटर, सीधी 2 मिलीमीटर और रतलाम में 10 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। मानसून के मध्य प्रदेश में पहुंचने के साथ ही कई जिलों में भारी बारिश के आसार हैं। अनूपपुर, डिंडोरी, जबलपुर, छिंदवाड़ा, Seoni, मंडला, बालाघाट, बैतूल, हरदा, खंडवा, खरगोन, अलीराजपुर, बड़वानी, झाबुआ और धार जिला में बा, भारी बारिश की संभावना जताई गई है।
शहडोल, होशंगाबाद और इंदौर संभाग के जिले में गरज के साथ बौछारें पड़ सकती हैं, तो वहीं रीवा, सागर, उज्जैन और भोपाल संभाग के कुछ जिलों में बौछारें पड़ने की संभावना है। मौसम विभाग का कहना है कि वर्तमान में चार सिस्टम सक्रिय हैं। पूर्वी मध्य प्रदेश और उसके आसपास हवा के ऊपरी भाग में चक्रवात बना हुआ है। पूर्वी पश्चिमी हवाओं का सम्मेलन उत्तरी अक्षांश पर मध्य भारत में तीन दशमलव एक एवं चार दशमलव पाँच किलोमीटर ऊपर बना हुआ है। इसी तरह एक द्रोणिका उत्तर पश्चिमी राजस्थान से उड़ीसा तट तक जा रही है। पूर्वी राजस्थान और उसके आसपास भी एक ऊपरी हवा का चक्रवात बना हुआ है। शुक्ला ने बताया कि अगले दो तीन दिन में इंदौर संभाग के जिलों में अच्छी बरसात होने की संभावना है। इंदौर के इंडेक्स मेडिकल कॉलेज में शुक्रवार रात एक डॉक्टर की चौथी मंजिल से गिरने से मौत हो गई। पुलिस सूत्रों ने samachar agency of india को बताया कि मृतक बॉयज़ हॉस्टल में रहता था और पाइप के सहारे गर्ल्स हॉस्टल में रहने वाली प्रेमिका से मिलने गया था। अचानक पाइप टूट गया और चौथी मंजिल से पीठ के बल नीचे आ गिरा। खुड़ैल थाने के टीआई रूपेश दुबे के मुताबिक घटना रात साढ़े तीन बजे की है। हमलापुर मोहल्ला बैतूल निवासी 24 वर्षीय Ayush Rajiv Mishra Index medical college में इंटर्नशिप कर रहा था। आयुष का इसी कॉलेज में पढ़ने वाली एक छात्रा से प्रेम प्रसंग चल रहा था। छात्रा अहिल्या गर्ल्स हॉस्टल में रहती है, जबकि आयुष इंटर्न बॉयज़ हॉस्टल में रहता था। आयुष करीब 60 फीट ऊंचाई से पीठ के बल नीचे गिर गया। सिर में गहरी चोट आने से उसकी मौत हो गई। टीआई के मुताबिक देर रात पानी बहने की आवाज़ सुनकर महिला गार्ड घटना स्थल पर पहुंची तो कर्मचारियों को बुलाया और आयुष को निजी अस्पताल में लेकर पहुंचे, लेकिन डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के वायरल वीडियो पर एमपी में सियासी भूचाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। वीडियो से छेड़छाड़ के मामले में क्राइम ब्रांच ने कांग्रेस नेता एवं पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह समेत कुल 12 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। एफआईआर के बाद कांग्रेस के नेताओं की भ्रकुटियां प्रदेश की शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाली सरकार पर तनी दिख रही हैं। इधर दिग्विजय सिंह ने कहा है कि राजनीतिक रंजिश में उनके खिलाफ केस दर्ज किया गया है। उन्होंने कहा है कि उन्होंने शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ इलाके में आदिवासियों को ठगने का प्रकरण उठाया था, इसी से डरकर बीजेपी ने उनके खिलाफ केस दर्ज कराया है। उन्होंने मांग की है कि चिटफंड कंपनी के खिलाफ दर्ज एफआईआर की तत्काल जांच हो। फेक वीडियो में जांच करानी ही है तो उसकी कराएं जिसने ये फर्जी वीडियो बनाया है। देश के सर्वाधिक लोकप्रिय टाइगर रिजर्व में से एक मंडला जिले के कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में सोमवार 15 जून से वापस पर्यटन शुरू हुआ।
प्रथम दिन खटिया प्रवेश द्वार से नौ वाहन में 36 और मुख्य प्रवेश द्वार से 10 वाहन में 40 पर्यटकों ने प्रवेश किया। उल्लेखनीय है कि कोरोना संक्रमण के कारण मार्च से कान्हा राष्ट्रीय उद्यान पर्यटकों के लिए बंद कर दिया गया था। कोविड 19 के संक्रमण को ध्यान में रखते हुए केंद्र और प्रदेश शासन के दिशा निर्देशों के अनुसार पुनः पर्यटकों के लिए खोला गया है। सफारी के लिए ऑनलाइन टिकट सुविधा पहले की तरह बहाल कर दी गई है। अलग अलग समूहों से आए चार पर्यटकों को एक वाहन में प्रवेश दिया गया, जबकि एक ही परिवार से आए छह लोग एक वाहन में बैठे। कैंटर वाहनों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने के लिए 18 की जगह 12 व्यक्ति और दो गाइड के स्थान पर एक गाइड को ही अनुमति दी गई। पार्क में 10 वर्ष से कम और पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र के पर्यटकों को प्रवेश नहीं दिया जा रहा है। गाइडलाइन के अनुसार पर्यटक कर्मचारी, गाइड और वाहन चालकों ने मास्क के साथ थर्मल स्क्रीनिंग और सुरक्षा के सभी इंतजामों के बाद भ्रमण आरंभ किया। भोपाल जिले में आज से कंटेनमेंट जोन के बाहर स्थित सभी धार्मिक स्थल श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए गए हैं। धार्मिक स्थलों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किए जाने के सख्त निर्देश दिए गए हैं। मंदिरों में फूल प्रसाद लेकर जाने पर प्रतिबंध है। मस्जिदों में आने वाले नमाजियों के लिए शासन द्वारा जारी निर्देशों का पालन करना अनिवार्य होगा। चर्च और गुरुद्वारों में भी सोशल डिस्टेंसिंग की शर्त पर ही लोगों को प्रवेश मिल सकेगा। भोपाल में आज से कोरोना संक्रमित क्षेत्रों के बाहर की लाइसेंस प्राप्त दुकानें भी खुल गई हैं। इसके साथ ही बाजारों में आज आम दिनों की अपेक्षा अधिक भीड़ देखी गई। लोग जरूरी सामान की खरीदारी करते नजर आए। जिला कलेक्टर तरुण पिथौड़े ने बताया कि रहवासी परिसर और बाजारों में स्थित दुकानें पाँच दिन खुली रहेंगी। शनिवार और रविवार को सभी दुकानें बंद रहेंगी। भोपाल में सोमवार सुबह टिड्डियों को भगाने के लिए फायर ब्रिगेड की टीम ने केमिकल का छिड़काव किया। करीब चार घंटे तक जंगल में छिड़काव करने से लाखों की संख्या में टिड्डियां मारी गईं, जबकि कुछ वहां से उड़ गईं। उन्होंने रात भर में कई पेड़ों को नुकसान भी पहुंचाया। इससे पहले रविवार शाम को लाखों की संख्या में टिड्डियां होशंगाबाद रोड से लेकर बरखेड़ा, पठानी, एम्स और अवधपुरी इलाके तक छा गई थीं। कॉलोनियों में टिड्डियों के हमले से दहशत फैल गई थी। वन विभाग के सूत्रों ने samachar agency of india को बताया कि टिड्डियां विदेश से विदिशा से बैरसिया होते हुए भोपाल में घुस गईं। प्रशासन को शनिवार रात उनके बैरसिया में होने की सूचना मिली थी। कृषि विभाग ने विभाग ने टिड्डियों को रोकने के इंतजाम कर लिए थे, लेकिन रविवार शाम बड़ी संख्या में टिड्डियां भोपाल के अंदर घुस आईं। टिड्डियां दिन भर उड़ती हैं और रात को कैंप करती हैं।
रविवार रात उन्होंने कहारा हिल्स के लहारपुर नर्सरी में डेरा डाल दिया। सुबह करीब छह बजे से सभी विभागों की टीम ने टिड्डियों को भगाने के लिए प्रयास शुरू कर दिए। जोर की आवाज़ों के साथ ही केमिकल का छिड़काव शुरू किया गया। करीब चार घंटे तक यह कवायद चलती रही। इसके बाद लाखों की संख्या में टिड्डियां मर गईं, जबकि कुछ वहां से उड़ गईं। राजधानी में टिड्डियों का यह दूसरा हमला था। इससे पहले प्रशासन की कोशिशों के चलते वह शहर के बाहर से ही दूसरी तरफ निकल गई थी, लेकिन रविवार को वह शहर में आ गई। इसके बाद होशंगाबाद रोड से लेकर अवधपुरी इलाके में छा गई। कृषि विभाग ने पहले से ही टिड्डियों को भगाने के लिए तैयारी कर ली थी। फायर की टीम सुबह से ही मौके पर पहुंच गई थी। सूत्रों ने बताया कि टिड्डियां पत्तियां खाती हैं, इसी कारण वह पेड़ों और फसलों पर हमला करती हैं। लहारपुर नर्सरी पहाड़ी और जंगल का इलाका होने के कारण वह टिड्डियों के निशाने पर आ गया। यहाँ पर वन विभाग द्वारा नक्षत्र और औषधि पौधे लगाए गए हैं, इसलिए भी टिड्डियां यहाँ आकर्षित होकर आ गईं। सूत्रों के अनुसार शनिवार को श्यामपुर तहसील के कुछ गांवों से टिड्डी दल निकला था, जो बाद में बैरसिया की तरफ निकल गया। जिले की सीमा से निकले टिड्डी दल ने कोई अधिक नुकसान नहीं पहुंचाया। लोधीपुर गांव तरफ से यह दल निकला है। नब्बे के दशक में इस तरह का टिड्डी दल आया था और उसने कई जगह नुकसान किया था। उसके बाद ऐसा हमला पहली बार हुआ है। आप सुन रहे थे reena singh से samachar agency of india में सोमवार 15 जून का प्रदेश स्तरीय audio bulletin. मंगलवार 16 जून को एक बार फिर हम audio bulletin लेकर हाजिर होंगे। अगर आपको यह audio bulletin पसंद आ रहे हों तो आप इन्हें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। फिलहाल इजाज़त लेते हैं। नमस्कार।
आज हम आपको बताते हैं samachar agency of india की चैनल को आप सब्सक्राइब कैसे करेंगे। सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर ब्राउज़र को खोलिए या तो यूट्यूब को खोलिए, यूट्यूब आपके पास होगा। यूट्यूब पे आप उसके बाद सर्च बटन दबाइए। सर्च में आप लिखिए LIMTY khare, इस तरह आप ये स्पेलिंग लिखिए। इसके बाद ये खुला दिखेगा आपको। ये देखिए आप, ये आपको खुला दिख रहा है। इसमें आप देखिए लाल रंग से सब्सक्राइब आपको जो दिख रहा है, सामने दिख रहा है, इसको आप दबाएंगे। जैसे ही आप दबाते हैं उसके बाद इसका रंग लाल नहीं रह जाएगा। इसके बाद इसके दाएं कोने की तरफ जाइए। दाएं कोने में आप देखिए पर्सनलाइज, नन और ऑल आपको दिख रहा है। आप ऑल को क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप ऑल बटन बटन दबाते हैं आपका काम हो जाएगा। इसके बाद आपको samachar agency of india पर जितने भी वीडियोस डलेंगे वे तुरंत ही आपको मिल जाएंगे। इस तरह से आप samachar agency of india की वेबसाइट जो है, samachar agency of india का चैनल, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे और आपको एक के बाद एक जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे सारे के सारे वीडियोस आपको मिलना चालू हो जाएंगे। इस तरह से आप ज़रूरी जानकारियाँ, ज़रूरी ख़बरों, ज़रूरी अन्य चीज़ों से वंचित नहीं रह पाएंगे। samachar agency of india का यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करें और पल पल की जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहेंगी। इस तरह आप कर सकते हैं इसे सब्सक्राइब। नमस्कार।